नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel PR Knowledge Center में। दोस्तों आज हम दक्षिण अमेरिका, जो दक्षिणी अमेरिका है उसके बारे में जानेंगे, उससे संबंधित मुख्य मुख्य क्वेश्चन जो कि सभी कंपटीशन एग्जाम में आते हैं उनके बारे में जानेंगे, उनके उत्तरों को जानेंगे। ठीक है, उससे पहले थोड़ी जो हमारे उत्तरी अमेरिका के सात आठ क्वेश्चन बचे थे थोड़ी वो जान ले। दोस्तों जो सात आठ क्वेश्चन हमने बचा दिए थे वो इसलिए क्योंकि जो पिछला वीडियो था बहुत ज़्यादा लंबा, मतलब न, लंबा ना हो जाए, बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो जाए, उसके चलते हमने कुछ सात आठ क्वेश्चन बचा दिए थे। ठीक है, जो आज हम पढ़ेंगे उनके बारे में। देखिए उत्तरी अमेरिका, ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आज का उत्तरी अमेरिका से संबंधित कि विश्व का सबसे लंबा, ये सॉरी सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन है। देखिए दोस्तों, अगर पूछे कि विश्व का सबसे बड़ा, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म तो हमारे गोरखपुर का है। अगर पूछे कि सबसे बड़ा जो रेलवे सेंट्रल है, टर्मिनल है, वो पूछे तो न्यूयॉर्क है। ठीक है, वो उत्तरी अमेरिका के न्यूयॉर्क में। अगर पूछे कि सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन, दोस्तों तीनों में फ़र्क है। रेलवे जंक्शन की अगर बात करें तो कौन है? शिकागो। कौन है दोस्तों? शिकागो का जो रेलवे जंक्शन है वो विश्व का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है। तो दोस्तों आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, फिर उत्तर देना। अगर सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन पूछे तो शिकागो, जो सेंट्रल टर्मिनल सबसे बड़ा पूछे तो न्यूयॉर्क, अगर पूछे कि लंबाई की दृष्टि से सबसे बड़ा तो गोरखपुर उत्तर प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि उत्तरी अमेरिका की प्रमुख प्रजातियां कौन कौन है, कौन है जो उत्तरी अमेरिका की है वो प्रमुख प्रजातियां कौन है? तो कौन है दोस्तों? रेड इंडियन व नीग्रो। जो वहाँ रेड इंडियन और नीग्रो निवास करती हैं वो वहाँ की क्या है, प्रमुख प्रजातियां हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? यह दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी तरह के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहते हैं और यही पेपर बनाने के चांस इनके बहुत ज़्यादा होते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? तो कौन है दोस्तों? न्यूयॉर्क। जो न्यूयॉर्क बंदरगाह है वो विश्व का सबसे बड़ा बंदरगाह है। ठीक है, इसलिए वो सिटी कुछ ज़्यादा ही विकसित है, कुछ नहीं दोस्तों बहुत ज़्यादा विकसित है। ठीक है, अन्य देशों की अपेक्षा। अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है कि विश्व का प्रथम उद्यान कौन है, वह कहाँ स्थित है? जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विश्व का हर देश में राष्ट्रीय उद्यान है, जैसे पन जैसे हमारे यहाँ पे पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, जो भी राष्ट्रीय उद्यान है तो हर जगह राष्ट्रीय उद्यान है, लेकिन पूरे विश्व का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन है, वह कहाँ स्थित है? तो कौन है दोस्तों? वह है येलोस्टोन पार्क है। जी हाँ दोस्तों, येलोस्टोन पार्क हम बता चुके हैं, वह यह विश्व का प्रथम उद्यान है। यह कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका में स्थित है येलोस्टोन पार्क। यह विश्व का प्रथम पार्क है, प्रथम उद्यान है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संयुक्त राज्य अमेरिका की लोहे की सबसे प्रसिद्ध खान कौन है? लोहे के सबसे प्रसिद्ध खान या वही खदान कौन है? तो लोहे के प्रसिद्ध खान कौन है? मेसाबी खान। जी हाँ दोस्तों, जो मेसाबी खान है वहाँ की सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध खान है लोहे के लिए। ठीक है, अब देखिए आते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका की सबसे प्रसिद्ध सोने की खान कौन सी है? जी दोस्तों, अगर पूछे कि लोहे की खान कौन है तो मेसाबी खान। अगर पूछे कि सबसे प्रसिद्ध सोने की खान कौन है तो कौन है फिर? होमस्टेक खान। कौन सी? होम होमस्टेक। क्या है? होमस्टेक, ठीक है। अगर पूछे कि सोने की प्रसिद्ध खान कौन सी है तो होमस्टेक, और अगर पूछे कि लोहे की प्रसिद्ध खान कौन सी है तो मेसाबी खान, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन कि संसार में सोने की सबसे बड़ी खान कौन सी है? ये तो जो अभी ऊपर पढ़े कि सोने की, तो वो संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए प्रसिद्ध खान है, ठीक है ना, वहाँ की सबसे बड़ी खान होगी। लेकिन अगर बात की जाए पूरे विश्व में, पूरे संसार में सबसे बड़ी ये खान कौन सी है सोने की, तो कौन सी है? ओरेंटियो कनाडा में। कहाँ है? ओरेंटियो कनाडा, मतलब उत्तरी अमेरिका में ही है। सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए कि सोने की खान कहाँ है तो ओरेंटियो कनाडा में। फिर अगर दूसरे नंबर बात की जाए तो संयुक्त राज्य अमेरिका में, ठीक है। इसकी वायुयान किसे कहते हैं? जी हाँ दोस्तों, इसकी वायुयान क्या कहलाती है, देखिए मैं समझाता हूँ। ये कनाडा देश में, स्पेशली कनाडा देश में वायुयानों को, मतलब हवाई जहाज़ों को झीलों और सागरों में जमी बर्फ पर उतार दिया जाता है। वहाँ होता क्या है दोस्तों, इतना ठंड प्रदेश है ये मतलब कनाडा देश, कि वहाँ पर जो झीलों और सागरों का पानी होता है, जो छोटे सागर होते हैं, जो झीलें होती हैं, उनका पानी जम जाता है। और दोस्तों इतना ज़्यादा जम जाता है कि वहाँ पर हवाई जहाज़ भी उतारे जा सकते हैं, वहाँ की बर्फ़ जो होती है वो टूटती नहीं है, ठीक है। तो उसी को जब मतलब बर्फ़ में जब हवाई जहाज़ उतारी जाती हैं तो उसी को क्या कहते हैं, इसकी वायुयान कहते हैं, ठीक है ना। ये स्पेशल कहाँ होता है, कनाडा देश में, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, पनामा नहर के दो बंदरगाह कौन है? जी दोस्तों, पनामा नहर हम भली भांति परिचित हैं, ठीक है। इसके दो बंदरगाह कौन कौन हैं, तो एक कोलन और एक पनामा, दो बंदरगाह हैं, कोलन और पनामा, ठीक है। अब दोस्तों आते हैं हम दक्षिण अमेरिका में, जो हमारा आज का टॉपिक है कि दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। इससे संबंधित मुख्य क्वेश्चन जो कि सभी कंपटीशन एग्जामों में लगभग पूछे ही जाते हैं। तो देखिए इससे थोड़ी कुछ मतलब इसके बारे में थोड़ी कुछ जान लेते हैं, फिर हम क्वेश्चनों में आते हैं। देखिए पहला पॉइंट, इसका मतलब ये जो महाद्वीप है इसका अधिकांश विस्तार कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में है। जी हाँ दोस्तों, ये जो दक्षिण अमेरिका, इसका अधिकांश मान समथिंग पूरा ही मान लीजिए, इसका जो पूरा विस्तार है वो कितना है, मतलब कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में। जो दो गोलार्ध हैं, एक उत्तरी गोलार्ध और एक दक्षिणी गोलार्ध, तो इसका विस्तार कहाँ है, दक्षिणी गोलार्ध में। इसका और ऑस्ट्रेलिया का और अंटार्कटिका महाद्वीप का, इन सब का दक्षिणी गोलार्ध में विस्तार है। बाकी जैसे उत्तरी अमेरिका है, यूरोप है, एशिया है, इन सब का कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में विस्तार है, ठीक है। अब देखिए यह विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप है। जी हाँ दोस्तों, हम बताए हैं पहला एशिया, फिर दूसरा उत्तरी अमेरिका, दूसरा अफ्रीका, सॉरी दूसरा अफ्रीका, तीसरा फिर उत्तरी अमेरिका और चौथा दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। यह विश्व का चौथा बड़ा महाद्वीप है। फिर देखिए इस महाद्वीप का क्षेत्रफल कितना है, कितने वर्ग किलोमीटर है, तो एक करोड़ सतहत्तर लाख अंठानवे हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है। इस महाद्वीप का क्षेत्रफल कितना है, एक करोड़ सतहत्तर लाख अंठानवे हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। अब आते हैं ये जो अगला पॉइंट है क्या है, यह एक अवस्थित महाद्वीप है।
कैसा महाद्वीप है? जी हाँ दोस्तों, यह अवस्थित महाद्वीप है। अवस्थित से हमारा मतलब क्या है दोस्तों? अवस्थित का मैं समझाता हूँ, अवस्थित का मतलब क्या होता है। अवस्थित एक ऐसी चीज, मतलब अवस्थित होता क्या है कि जैसे नदी, समुद्र, इन सब से जो मिट्टी बहा कर लाई जाती है, एक जगह पर इकट्ठी कर ली जाती है, जब वह बहुत ही ज़्यादा बड़ा आकार, बहुत ही ज़्यादा एक बड़ा आकार रूप धारण, बहुत बड़ा रूप धारण कर लेती है और बहुत मजबूत हो जाती है, ठीक है। तो उसे मतलब वह जो मिट्टी का निर्माण होता है, जो ज़मीन का निर्माण होता है, वह क्या कहलाती है? अवस्थित कहलाती है। तो यह जो महाद्वीप है यह अवस्थित महाद्वीप है, ठीक है। मतलब ये पहले से नहीं था, ये मिट्टी आदि जो जल आदि सबसे बहा कर लाई गई, बहुत ही ठोस मिट्टी जब हो गई थी बहा कर लाए, मतलब एक साथ जमा होकर, तो इस महाद्वीप का निर्माण हो गया था, ठीक है ना। ये तो ये अवस्थित महाद्वीप है। अब आते हैं हम अपने क्वेश्चन की ओर कि यह महाद्वीप किसके द्वारा उत्तरी अमेरिका से जुड़ा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। यह जो दक्षिणी महाद्वीप है यह किसके द्वारा उत्तरी अमेरिका से जुड़ा हुआ है? तो पनामा जल संधि द्वारा। जी हाँ दोस्तों, वही जो पनामा जल संधि, जो पनामा नहर है, तो वही जो पनामा जल संधि है उसके द्वारा यह उत्तरी अमेरिका से जुड़ा हुआ है। मतलब अगर पूछे कि उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका को कौन जोड़ता है, तो पनामा जल संधि या वही पनामा नहर है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि इस महाद्वीप का ऐसा कौन सा देश है जिसकी सीमा सिर्फ दो देशों को छोड़कर बाकी सभी देशों से मिलती है। जी हाँ दोस्तों, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये इंटरेस्टिंग भी है। देखिए मैं बताता हूँ, ये मतलब जैसे हमारा मान लीजिए चीन देश है या रूस देश है या हमारा भारत देश है, तो ये कुछ देशों को टच करते हैं, ठीक है, कुछ देशों को। लेकिन इसका एक ऐसा देश है जो दक्षिणी अमेरिका में जितने भी देश हैं सिर्फ दो देशों को टच नहीं करता, बाकी पूरे देशों को टच करता है। मतलब इतना बड़ा, इतना विशालकाय है कि उसके चारों ओर सिर्फ दो देश नहीं लगते हैं, बाकी पूरे देश लगते हैं। दो देश में चिली और इक्वाडोर है, बाकी सारे देश उसकी सीमा को छूते हैं, ठीक है। तो यह कौन सा देश है दोस्तों? ब्राजील। या दोस्तों जो ब्राजील देश है इतना विशाल देश है कि यह सभी देशों को, मतलब दक्षिण दक्षिण अमेरिका के सभी देशों को टच करता है, ठीक है। इसकी सीमा सभी देशों की सीमा को टच करती है, सिर्फ चिली व इक्वाडोर देश को छोड़कर, ठीक है। अब पहुंचते हैं हमारा जो अगला क्वेश्चन है आज का कि दक्षिण अमेरिका के ऐसे कौन से देश हैं जो भूमध्य रेखा पर स्थित हैं। जी हाँ दोस्तों, भूमध्य रेखा हम भली भांति परिचित हैं कि भूमि के मध्य से जो रेखा जाती है, ठीक है, भूमध्य रेखा, तो उस पर कौन से देश, दक्षिण अमेरिका के ऐसे कौन से देश हैं जो भूमध्य रेखा पर स्थित हैं? तो कौन से हैं? इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राजील, ये तीन देश हैं भूमध्य रेखा पर स्थित हैं, ठीक है। अब देखिए विश्व की सबसे ऊंची नौकायान झील कौन है, वह कहाँ स्थित है? जी दोस्तों, नौकायान झील से मतलब जहाँ नौकाएं चलती हैं, ठीक है। तो सबसे ऊंची नौकायान झील कौन सी है, वह कहाँ स्थित है? तो वो है टिटिकाका। क्या नाम है झील का? टिटिकाका। यह मतलब कितनी ऊंचाई पर है ये? तो 3811 मीटर ऊंचाई पर स्थित है। यह कहाँ स्थित है? जो कि पेरू बोलीविया सीमा पर स्थित है। कहाँ? पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है, ठीक है।
अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट है कि दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो अमेजन नदी जो कि ब्राज़ील में है। जी हाँ दोस्तों, यह सबसे लंबी नदी है कहाँ की, दक्षिण अमेरिका अगर महाद्वीप की बात करें। और अगर पूरे विश्व की बात करें तो पूरे विश्व में दूसरे नंबर पर आती है, पहली आती है नील नदी, ठीक है, यह दूसरे नंबर पर आती है अमेजन नदी। इसे सुनहरी नदी भी कहते हैं। क्यों दोस्तों, क्योंकि इसका जो रंग है वो क्या हो जाता है, सोने कलर का हो जाता है, ठीक है। जब नासा ने इसकी ऊपर से जब सैटेलाइट से इसकी तस्वीर ली तो इसका जो रंग था वो एकदम से सोने कलर में परिवर्तित हो गया, मतलब सोने के रंग जैसा। जब इसकी नासा ने जांच की तब पता चला कि इसमें सैकड़ों जो थे पानी के, गंदे पानी के गड्ढे थे जिन पर सूरज की किरणें पड़ रही थी, तो ये चमक रहे थे और इस तरह चमक रहे थे जैसे सोना हो, सोने की तरह चमक रहे थे इसका जो गड्ढे थे। तो तस्वीर ऊपर से लेने पर क्या लगे कि सोना है, ठीक है, सोने जैसा। और इसका अमेजन जंगल से दोस्तों हम भली भांति परिचित हैं। अभी हम बताते हैं थोड़ी, तब तक ये क्वेश्चन के बारे में जान लें जो क्वेश्चन हमारा कि दक्षिण अमेरिका के एक ऐसे परजीवी पौधे का नाम बताइए। परजीवी पौधे, परजीवी मतलब कहलाते हैं दोस्तों जो दूसरे जीवों को खाकर अपना पेट भरते हैं, ठीक है, उन्हें परजीवी कहते हैं। तो ऐसे परजीवी पौधे का नाम बताइए जो अपनी पत्तियों में जल को संचित करता है, मतलब अपनी पत्तियों में पानी को संचित कर लेता है, फिर उस मतलब उसका उपयोग किस कौन करता है, उसका उपयोग मेढक अंडे देने के लिए करते हैं, ठीक है। वो जो पानी संचित करता है पत्तियों में तो उसका उपयोग क्या करता है, मेढक अंडे देने के लिए करता है। ऐसे एक परजीवी पौधे का नाम बताइए, तो उसका नाम है ब्रोमीलाइड पौधा। क्या नाम है दोस्तों, ब्रोमीलाइड पौधा, ठीक है। अब देखिए, अब दोस्तों थोड़ी ये, हाँ ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर हम आते हैं थोड़ी अमेजन के बारे में, जंगल के बारे में। टूकन पक्षी कहाँ पाए जाते हैं? जी हाँ दोस्तों, जो टूकन पक्षी हैं वे कहाँ पाए जाते हैं, तो अमेजन बेसिन में पाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, अमेजन जो बेसिन है, वही जो अमेजन जंगल है, इसमें सभी प्रकार के जानवर पाए जाते हैं। अजीबोगरीब जो एनाकोंडा जानवर होता है, जो इंसानों को, जानवरों को जिंदा निकल जाता है, वो भी यहीं पर पाया जाता है, जिसकी लंबाई समथिंग तीस से चालीस फीट होती है, ठीक है, वो अमेजन के जंगल में ही पाया जाता है। और दोस्तों यह इतना विशाल का जंगल होता है कि यह पूरे विश्व का चार परसेंट भाग घेरे हुए हैं, मतलब हमारे भारत का जो कुल क्षेत्रफल है उससे कहीं ज़्यादा क्षेत्रफल पर यह सिर्फ जंगल ही जंगल है, ठीक है। और इसकी जो ये नदी है अमेजन नदी, यह इतनी विशालकाय नदी है, अगर पानी सहने की बात करें कि इतना ज़्यादा ही पानी सह लेती है कि अगर इसके दो मतलब इतना ज़्यादा इसमें पानी धारण हो जाता है या इसमें इतना ज़्यादा पानी भर जाता है कि अगर आप इसके एक किनारे से दूसरे किनारे देखने की कोशिश करें तो आपको नहीं दिखेगा, आपको लगे जैसे आप कोई समुद्र देख रहे हो, ठीक है। यह बहुत ही ज़्यादा खतरनाक जं, जंगल है और मैंने बताया कि इसमें मतलब जो सबसे खतरनाक जानवर है एनाकोंडा, वह पाया जाता है, ठीक है, जो कि इंसानों को जिंदा निकल जाता है, ठीक है। तो टूकन पक्षी कहाँ पाए जाते हैं, वही अमेजन बेसिन में। अब अगला क्वेश्चन क्या है कि विश्व का सबसे ऊंचा झरना कौन है? जी दोस्तों, ये हम बता भी चुके थे जब हम ए, एक जो दूसरा उत्तरी अमेरिका में झरना पढ़ा रहे थे उसमें बताए थे हम। यह कहाँ स्थित है दोस्तों, यह कौन सा है, एंजल झरना। या दोस्तों जो एंजल झरना है इसकी जो ऊंचाई वो कितनी है, नौ सौ मीटर, मतलब समथिंग एक किलोमीटर, एक नौ सौ अस्सी मतलब एक किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। इसकी जो ऊंचाई है यह कहाँ? वेनेजुएला में कैरो नदी पर स्थित है। कहाँ दोस्तों? कैरो नदी पर। ये हमारे एमपी बोर्ड के ट्वेल्थ क्लास के जो वर्क बुक थी इंग्लिश की उसमें था, ठीक है ना। एंजल झरना यह सबसे ऊंचा झरना है, इसकी जो ऊंचाई है वो समथिंग एक किलोमीटर है, नौ सौ उन्यासी मीटर। यह कहाँ पर स्थित है? तो वेनेजुएला में कैरो नदी पर स्थित है, ठीक है। फिर अब आते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन है, वह कहाँ स्थित है। जी हाँ दोस्तों, जो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है वह कौन है, वह कहाँ स्थित है? तो कौन है ज्वालामुखी सबसे ऊंचा? ओजिस डेल सलाडो। जी हाँ दोस्तों, ये जो ओजिस डेल सलाडो ज्वालामुखी है विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है। यह कहाँ स्थित है? चिली देश और अर्जेंटीना देश की सीमा पर स्थित है। ये जो इन दोनों देशों की सीमा पर स्थित है, मतलब इन दोनों देशों की ये सीमा बनाता है। कौन? ओजिस डेल सलाडो, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी, ठीक है। अब आते हैं अगला क्वेश्चन जो हमारा है कि दक्षिण अमेरिका में वर्षा वन का स्थानीय नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जो वर्षा वन होते हैं तो वहाँ पर वर्षा वन का जो स्थानीय नाम है, मतलब वर्षा वन वर्षा वन को वहाँ के जो इस रहने वाले लोग हैं, वहाँ स्थान पर रहने वाले लोग हैं, वो किस नाम से वर्षा वन को जानते हैं, मतलब क्या नाम कहते हैं वर्षा वन को, ठीक है। तो सेलवास, क्या कहते हैं वो लोग वर्षा वन को? सेलवास, ठीक है। अब देखिए थोड़ी एंजल जलप्रपात को देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। हम आप सबके मन में इच्छा ज़रूर हो रही होगी कि जो सबसे सबसे सुंदर है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है तो कैसा दिखता है, देखने की एक बार इच्छा आपको ज़रूर होगी होगी। तो चलिए देखते हैं। जी जी हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये जो एंजल जलप्रपात आपको दिख रहा है, ये ऊपर से इसकी जो ऊंचाई कितनी है, समथिंग एक किलोमीटर है। ये दूर से लिया गया है तस्वीर, इसलिए आपको समझ में नहीं आ रहा, लेकिन दोस्तों मैं बता दूं इसकी जो ऊपर से नीचे तक लंबाई है वो समथिंग एक किलोमीटर, मतलब एक किलोमीटर नौ सौ उन्यासी मीटर ऊंचाई से नीचे की ओर गिरता है। ये जो पहली तस्वीर है ये पास से है और दूसरी तस्वीर है दोस्तों ये दूर से ली गई है। और ये इतना सुंदर दोस्तों लगता है यहाँ का नज़ारा, आप दूसरी वाली तस्वीर में देख भी सकते हैं, बहुत सुंदर नज़ारा लगता है। ऊपर देखिए इतना ऊंचाई से गिर रहा है कि ऊपर बादल, जो पानी से भरे बादल हैं वो उसको टच तक कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। ये देखिए आपको देखने पर ही बहुत ज़्यादा ये सुंदर लग रहा है, बहुत ही मनमोहक दृश्य है, ठीक है। अब देखिए, अब आते हैं हम अपने जो हमारा अगला क्वेश्चन है कि संसार की सबसे हल्की लकड़ी कौन है, वह कहाँ मिलती है। जी हाँ दोस्तों, लकड़ी जैसे सागौन की लकड़ी होती है और मतलब सिरसा की लकड़ी होती है, सागौन की और बांस की लकड़ी होती है, सबकी होती है। तो उनमें से सबसे हल्की लकड़ी कौन है, वह कहाँ मिलती है? तो कौन है दोस्तों? वालसा। जी हाँ दोस्तों, जो वालसा लकड़ी है वह संसार की सबसे हल्की लकड़ी है। यह कहाँ मिलती है? तो दक्षिण अमेरिका के अमेजन द्रोणी के वनों में पाई जाती है, वही अमेजन जंगल में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? अमेजन जंगल में पाई जाती है। दोस्तों अमेजन जंगल बहुत ही विशालकाय जंगल है, बहुत ही रहस्यमय, सबसे रहस्यमय जंगल है। इससे हॉलीवुड में कुछ पिक्चरें भी बन चुकी हैं इस पर आधारित, ठीक है ना, अमेजन जंगल पर। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, मोटाना किसे कहते हैं? जी हाँ दोस्तों, मोन्टाना किसे कहते हैं? तो देखिए एंडीज पर्वतों के पूर्वी ढलानों के वनों को मोन्टाना कहते हैं। जो एंडीज पर्वतमाला है उस पर जो पूर्वी ढलान पर जो वन है, एंडीज पर्वतमाला के जो पूर्वी ढलान पर मतलब पूर्व दिशा में जो वन है उनको क्या कहते हैं? मोन्टाना कहते हैं, ठीक है।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है कि संसार का सबसे बड़ा शिकारी पक्षी कौन है। जी हाँ दोस्तों, शिकारी पक्षी जैसे गिद्ध, चील, ये सब पक्षी शिकारी पक्षी में गिने जाते हैं, लेकिन सबसे बड़ा शिकारी पक्षी, जी हाँ दोस्तों, जैसे जो गिद्ध पक्षी भी होता है वो बहुत बड़ा होता है। हम उसको अगर वो अगर हमारे एकदम से बगल से अगर बैठ जाए तो हम डर जाएंगे चील को या उसको गिद्ध को देखकर। लेकिन अगर बात की कि सबसे बड़ा शिकारी पक्षी कौन है, तो कौन है दोस्तों? कैंडोर पक्षी। क्या नाम है उसका? कैंडोर पक्षी। यह सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है, ठीक है। यह और अगला क्या है दोस्तों कि दक्षिण अमेरिका में ना उड़ने वाले पक्षी का नाम क्या है। जी हाँ दोस्तों, ना उड़ने वाले पक्षी जैसे शुतुरमुर्ग और ये सब, जैसे हम जानते हैं जैसे पैग पेंगुइन भी पक्षी होता है, वो ना उड़ने वाले पक्षियों में से होता है, ठीक है। तो वो अंटार्कटिका में पाया जाता है। तो ये दक्षिण अमेरिका में जैसे ये पेंगुइन अंटार्कटिका में पाए जाते हैं बर्फीले इलाकों में, तो उसी तरह तो दक्षिण अमेरिका में सब देशों में अलग अलग पाए जाते हैं ना उड़ने वालों में से, ठीक है। तो अगर बात की जाए कि दक्षिण अमेरिका में ना उड़ने वाले पक्षी का नाम क्या है, तो क्या है? रिया। क्या? रिया, रिया नहीं, रिया, रिया, ठीक है ना, रिया नहीं रिया, याद रखिएगा रिया। जो रिया पक्षी है वह वहाँ के ना उड़ने, दक्षिण अमेरिका में ना उड़ने वाले पक्षी में से है, ठीक है। अब देखिए, हाँ, ना उड़ने वाले पक्षियों में अफ्रीका के शुतुरमुर्ग, जी मैंने बताया दोस्तों, जो ना उड़ने वाले पक्षी होते हैं वो स्पेशल जगह पर पाए जाते हैं। हालांकि पाए सब जगह पे जाते हैं, हमारे भारत देश में भी शुतुरमुर्ग हो सकती हैं, पाई ही जाती हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर अधिकांश मात्रा में बात की, जहाँ से उनकी शुरुआत हुई, जहाँ से उनका अंश पनपा, उस तरह मैं बात कर रहा हूँ, तो कहाँ है? अफ्रीका के शुतुरमुर्ग, ऑस्ट्रिया के एमू, दक्षिण अमेरिका के रिया पक्षी प्रमुख है, ठीक है। अंटार्कटिका महाद्वीप के पेंगुइन, ये ना उड़ने वाले वाले पक्षियों में से है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि दक्षिण अमेरिका के शिकारी जानवर कौन है। अभी तो हमने पढ़ा कि सबसे बड़ा मतलब शिकार करने वाला पक्षी कौन सा है। अब हम पढ़ते हैं कि दक्षिण अमेरिका के शिकारी जानवर कौन है, तो कौन है दोस्तों? प्यूमा और जगुआर, ये शिकारी जानवर है। कैसे हैं ये? शिकारी जानवर, शिकार करने वाले जानवर हैं, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ पे शेर शिकार करने वाला जानवर है, शेर, बाघ, तो यहाँ पर प्यूमा और जगुआर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि ये शिकारी जानवर किन का शिकार करते हैं। सॉरी दोस्तों, वो गलती से जिनका लग गया, किनका। ये शिकारी जानवर किनका शिकार करते हैं? किनका करते हैं? बंदरों तथा पेड़ों पर रहने वाले दूसरे जानवरों को खाते हैं, मतलब उनका शिकार करते हैं। ये जो प्यूमा और जगुआर जानवर हैं जो शिकारी, किनका शिकार करते हैं? बंदरों का, और जो पेड़ मतलब पेड़ पर रहने वाले जानवरों का। तो पेड़ पर जैसे गिलहरी रहती है, बंदर रहती हैं, ये सब रहते हैं, तो उनका शिकार करते हैं, उनको खाते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि एंडीज पर्वतमाला के ऊंचे भागों में ऐसा कौन सा जानवर पाया जाता है जो बोझ ढोने के काम आता है। जैसे हमारे पर बोझ ढोने के लिए प्रसिद्ध है गधा। गधा जो होता है जानवर, वो हमारे यहाँ पे बोझ ढोने के लिए कहते ही हैं। जैसे कोई काम नहीं करता, ज़्यादा काम करता है, उसको बोलते हैं वो गधे जैसा काम करता है, जैसा गधा का, इस तरह, ठीक है। कहावत भी बना देते हैं गधे को लेकर। तो हमारे यहाँ पे जैसे ढोने के लिए गधे का यूज करते हैं, खच्चर का, गधे का, उसी तरह वहाँ पर जो एंडीज पर्वतमाला के जो ऊंचा भाग है, ऐसा कौन सा जानवर पाया जाता है जिसका उपयोग बोझा ढोने के लिए करते हैं, तो कौन सा है वो? लामा। जो लामा वहाँ का जानवर है उसका उपयोग सामान ढोने के लिए करते हैं, ठीक है।
अब कैंडोर पक्षी जो कि शिकारी पक्षी सबसे बड़ा, और लामा जानवर जो कि बोझा ढोने के काम आता है, दोनों को हम डायग्राम से देख लेते हैं, ठीक है। कैसे देखते हैं, ये जो दोस्तों, ये जो कैंडोर पक्षी है सबसे बड़ा पक्षी है, ठीक है, और सबसे बड़ा शिकारी पक्षी है, मतलब सबसे बड़ा शिकारी, मतलब शिकार करने वाले में सबसे बड़ा पक्षी है। या आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि सबसे बड़ा शिकारी पक्षी मतलब सबसे ज़्यादा शिकार करता है, सबसे शातिर शिकार करता है, ठीक है, ऐसा। और ये है लामा जानवर। ये जो दूसरी तस्वीर है, जो पहली तस्वीर है वो कैंडोर पक्षी की है, शिकारी शिकारी पक्षी में से, और दूसरा लामा जानवर जो कि बोझा ढोने के काम आता है। जी हाँ दोस्तों, ये जो हिरण जैसे जो दिख रहा है, ठीक है, इसका जो बकरी जैसे आप कह सकते हैं, या फिर हमारे यहाँ पर जो पाए जाते हैं भीड़ जैसे, उनकी जैसे दिख रहा है, भीड़ जैसे इसका ऊन भी है ऊपर से, ठीक है, इसकी जो खाल है वो ऊन जैसी है। तो ये जो लामा जानवर है, इसका उपयोग हम करते हैं बोझा ढोने, सामान ढोने के लिए करते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।